ये सारी चीज़े बेच कर भी आपकी कई इमाइस का बर्डन कम हो सकता है, इंकम में से पहला आपना खर्चा निकाले, सेविंग करें, इंवेस्टमेंट करें या लोन की भरपाई करें, ऐसा ना हो कि शार्क मचली आपको खाए, और आप छोटी-छोटी मचलीओं को मारने पर लगे हों, तो rate of interest का जो बर्डन आपके उपर है, वो कई ना कई एक तरह से खतम हो जाएगा, इंडिया इस वीडियो इस पावर्ड बाए मेटास लाइफस्टाई, हाई फ्रेंड्स, हमें से हर व्यक्ति को अपने जीवन में कभी न कभी फाइनस की ऐसी जरुत पड़ती है, जो उसके पास उपलब नहीं होता, ऐसे में उसका ध्यान सीधा एता है लोन लेने पर, और लोन लेना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन कई बार हम लोन ऐसी जरुतों के लिए लेते हैं, जिससे हम एक बोज तले दब जाते हैं, और कई बार हमें यह पता ही नहीं लग पाता, कि धीरे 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 जीरे लोन का ट्राप हमारे उपर इतना बढ़ गय है कि मुसकी बोज तले दब गए हैं, इसलिए आज हम बात करेंगे कि कैसे हम कर्जे से आसानी से मुक्ति पा सकें ताकि हम एक कर्जा-free life जी सकें, कर्ज-free life हमारी हो, how to get out of debt, और debt मतलब कर्जा, हम ऐसा क्या करें कि हम कर्जे से उभर कर बाहर आएं और अपनी income को अपनी growth के लिए इस्तिमाल करें, तो सबसे पहल जरूत के हिसाब से हमने loan ले लिया, जैसे हमें घर के जुरत पढ़ दिया, हमने home loan ले लिया, हमने गाड़ी खरी दी, car loan ले लिया, हमने अपने business को expansion की और ले जाने के लिए business loan ले लिया, या अपनी जरूतों को पूरा करने के लिए, picnic trip के लिए, family tour के लिए, family में किसी की जादी के लिए, हमने personal loan ले लिया, अपने बच्चों को higher education देने के लिए, हमने education loan ले लिया, और कई बार अपने operating cost या अपने monthly खर्चों को पूरा करने के लिए, हमने credit card का इस्तिमाल कर लिया, ऐसे में क्या होता है, धिरे धिरे loan का जो burden है, हमारे उपर बढ़ता जाता है, और कई बार ये burden इतना बड़ा हो जाता है, कि हमी समझ नहीं पाते हैं कि आयू income में से पहला अपना खर्चा निकालें, saving करें, investment करें, या loan की भरपाई करें, क्योंकि loan का amount कई बार आपकी salary के बराबर या उससे जादा भी हो जाता है, salary हो या income हो एक ही बात है, आपकी income से ज्यादा burden आपके उपर हो जाता है, तो सबसे पहले आपको identify करना है, कि जो आपका debt है, वो interest और EMI के basis पर कौन सा higher है, आप ये देखें कि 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 लोन पर rate of interest सबसे जादा है, तो सबसे पहले उसी लोन को खतम किया जाए, ताहिकि ज्यादा ब्याज आपको ना भरना पड़े और लोन का burden भी आपके उपर कम हो जाए, जैसे अगर हम credit card का इस्तिमाल भी करते हैं और car loan भी हम भर रहे हैं, तो सबसे पहले car loan की EMI विशक bounce हो जाए, लेकिन credit card की EMI bounce नहीं होनी चाहिए, क्योंकि credit card पर लगबग 30% का rate of interest है, वैसे तो EMI कोई सी bounce नहीं होनी चाहिए, पर अगर मैं priority की बात करूँ, तो सबसे पहले credit card की EMI या इसके loan को खतम करना है, उसके बाद आप देखें rate of interest किसका है, जैसे आपका person loan है, फिर इसको खतम करना है, फिर उसके बाद आपका business loan, फिर आपका car loan, फिर आपका education loan, फिर आपका home loan, और home loan तो वैसे भी हमें जारा तर 15 साल, 20 साल, इतने समय अबदी के लिए हम लोग लेते हैं, तो यहाँ पर अगर कुछ EMI skip भी होती है, उसकी वज़र से अगर हम किसी बड़े loan का भुकतान करके उस बड़न को खतम कर सकें, तो हम आसानी से growth की और जा सकते हैं, दूसरा important factor जो काम करता है, वो यह है, calculate the total EMIs and your total income, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी total EMI कितनी जारी है, मतलब आपका, for example, car loan जाता है 7,000, home loan जाता है 10,000, credit card की EMI जाती है 13,000, आप सारा calculate करें, जैसे अगर मैं यह calculate करूं, तो 13 और 7,20 और 10,30,000 रुपे पर मंद आप EMIs भर रहे हैं, हाना, और calculate करें खर्चों को पूरा कर पा रहे हैं, नहीं न, तो आपको इसी चीज़ का management करना है, पहले calculate करें, income कितनी है, और EMI कितनी है, calculate total personal monthly expense, उसके बाद यह चेक करें कि आपकी total income में से EMI भरने के बाद, जो आपके पास balance बच रहा है, क्या वो आपके monthly expenses को meet up करने के लिए काफी है, यदि नहीं, तो उसके बारे में भी हम आगे बात करने वाले हैं, pay off all debts and EMI as per high rate of interest, जिसका rate of interest सबसे ज़्यादा है, सबसे पहले उसी को खतम करें, क्योंकि कहते हैं कि अगर समुदर में आप कूद चुके हैं, तो ऐसा ना हो कि shark मचली आपको खाए, और आप छोटी-छोट मचली को मारने पर लगे हूं, तो सबसे पहले shark मचली से बचना ज्यादा important है, इसका मतलब जिसका higher rate of interest है, पहले उसको pay off करें, और उसको pay off करने के बाद, आप और बाकी planning करें, जैसे arrange personal loan from friends and relatives at low rate of interest or without interest for some time, अपने friends से, अपने relative से, अपनी problem को discuss करें, उनको बताएं, for example, आ पांच लाख रुपे के loan पर आपको rate of interest जो जा रहा है, वो जा रहा है 12%, तो आप अपने friend and relatives से अगर को request करते हैं, खास दोस्त को बताते हैं, कि मेरे पास ना इतना करजा है, और मेरा rate of interest इतना है, अगर आप ये कुछ समय के लिए मुझे पैसा उधार दे दे, तो पहले त पैसा कुछ installment में आसानी से, जैसे से income उपलब दोते जाएगी, मैं देता जाओंगा, विश्वास मने, अगर आप पुरे विश्वास के साथ अपने ऐसे friends and relatives को डूड़ना शुरू करते हैं, तो आपको आसानी से ऐसे लोग ज़रूर मिलते हैं, जो आपकी problem को समझ कर, आप इसे लोग भी आपको मिलेंगे, अगर ऐसे लोग आपको मिलते हैं, तो rate of interest का जो burden आपके उपर है, वो कही ना कहीं एक तरह से खतम हो जाएगा, ये भी एक try कर सकते हैं, उसके अलाबा, sell your all unused assets or gadgets are not in use, आपके पास बहुत सारी ऐसी unutilized assets हैं, जिनको आप यूज नहीं कर र वो आपके लिए useless हैं, तो ऐसी useless assets को अपने पास रखकर आपके उल उसकी value को depreciate कर रहे हैं, ऐसे में आपको वो assets पहले sell कर देनी चाहिए, जैसे आपका पुराना computer है, आपने देखा पुराना camera आपके पास है, mobile phones कहीं हों के पास, 4-5-5 mobile phone घर में रखे हुए, वो ऐसी रख asset है, all dining पुराना, अब यह नहीं कहना मैं कि आप गर का समान बेच कर करदा चुका दें, ध्यान से समझेगा, मेरा कहने का कहीं भी तात पर यह नहीं कि आप अपने घर की assets को बेच कर अपना करदा चुका दें, बहुत सारे लोग के पास इतना सारा unutilized furniture, store room में भरा हुआ हो आपकी EMI 30,000 रुपे की है, problem यह कि आपकी income 45,000 रुपे की है, अब दो तरीके है, या तो आप इस EMI को कम करके 15,000 रुपे पर ले आए, या अपनी income को 45,000 से बढ़ा कर 60, 70, 90,000 रुपे कर ले, दोनों ही अवस्था में आपकी problem solve हो जाती है, तो तरीका मैंने आपको क्या ब सबसे पहले generate more ways of income, क्या पार्ट टाइम वर्क करना शुरू करें, बहुत सरो लोग न अपने comfort zone से भारी नहीं आती है, दस से छे का टाइम है, दस से छे का office जाते हैं, काम करते हैं, उसके बाद अपना सारा टाइम, entertainment पर, इधर दुर की बातों पर, gossip पर, friends के साथ, वेस्ट कर देते हैं, या social media पर लगे हों, बेस्ट कर देते हैं, उस unutilized time को part-time work के रूप में इस्तिमाल करें, कई companies में ये option होती है, जहां पर आप extra hours लगा कर, extra income generate कर सकते हैं, तो part-time work करें, उसके लावा freelancer या affiliate marketer के रूप में भी आप काम कर सकते हैं, बहुत सारी चीजों में, ज़ाला तर आप this industry फिर लूर्टन इसरी खे सकते हैं, जैसे आप interior designingच में के सब्बन्दित काम कर सकते हैं, आप sales में तो sales profession में 알कité के साथ मिलकर काम कर सकते हैं, आप marketing में तो आप products and services की marketing कर सकते हैं, ऑप digital में तो बहुत सारे लोगों का अजयर fre loud-ser लांसर digital marketing का work कर सकते है है ना affiliate marketing कर सकते हैं आपको अगर net surfing ही करनी है तो Amazon जैसी company के साथ मिल कर affiliate account खो लें और वहाँ पर जिस तरह के product आपको पसंद है वहाँ से affiliate marketing के जरीए income generate करना शुरू करें work on commission basis आज जिस industry की knowledge आपके पास है उस industry में बहुत सारे buyers हैं अगर आप buyer सर्च करना जानते हैं तो buyer सर्च करने के method से आप आसानी से नई lead generate कर सकते हैं और commission basis पर दूसरे लोगों के साथ मिलकर काम कर सकते हैं यह एक extra option हो सकता है rent out your vacant property या unutilized property बहुत सारे लोगों के पास मालीजे दो दो मंजिल का मकान है तीन मंजिल का मकान है दो ऐसे खाली पड़े हुए महां दूल मिटे जम रही है तो उनको साफ सफाई कराके बिल्कुल थोड़ा maintain कराके उसको किराये पर उठाएं उससे extra income आने वाली है कई बार तो reduce your monthly expenses अब बहुत सारे लोग क्या करते है standard of living में कोई चेंज नहीं चाहते कर्ज तले दवे रहेंगे लेकिन अपना जो attitude आना जो शानु शौकत है उसमें कोई परिवरतन नहीं करेंगे उनको जरूरत क्या है अपने monthly expenses को कम करने की जैसे आप चेक करो कि कौन-कौन से ऐसे monthly expenses जो आप घटा सकते हैं जैसे आप मैनी में दो बार तीन बार एस्टो जाते हैं तो वह आप अपना खर्चा कम कर सकते हैं उस budget को आप maintain कर सकते हैं फैमिली के साथ जो entertainment पर extra trip पर गोमने फिरने पर बहुत एक्स्ट्रा जो आप खर्च कर रहें शौपिंग पर वह सारे source of earning के लिए काम करेंगे तो मैंने आपको बताया है पहला काम तो करना है आपको आपका जो लोन है उस लोन के amount को मनलों 30,000 रुपए आपका लोन है इमाई है उसको कम करना है 10,000, 12,000, 15,000 पर लेकर आना है और हो सकते हैं तो भविश्य में इसको बिल्कुल 0 लेकर आना है औ तो एक जगह आपका खर्चा कम होता जाएगा इंकम बढ़ती जाएगे तो आप आसानी से कर्ज के बोज के तले आसानी से बाहर आ सकते हैं और अपने फ्रेंट्स और रिलेटिव जिनसे आपने वो सपोर्टिंग मनी ली थी इन चीजों से उबरने के लिए उनको भी उनका ग्रोथ पर ध्यान देते हैं इंकम जनरेट करने के नई रिसोर्स पर ध्यान देते हैं तो आपको जरूते नहीं पड़ती कि आप लोन ले और फिर भी अगर जरूत पड़ती है तो आपके पास एक प्रोविजन होता है उनकी लोन की EMI रीपे करने के लिए इसलिए हर चीज सबस्क्राइब करें बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित माईश्वरी आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूं जै हिंद जै भारत